Hello friends, RealQuickAnalysis channel पर आप सभी लोगों का एक बार फिर से स्वागत है। तो चलिए अब हम जल्दी से चर्चा करते हैं अपने आज के एनालिसिस की। जैसा कि हम सभी को पता है, अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया के बीच हुई परमाणु पनडुब्बी की डील ने फ्रेंच फ्रेंडशिप की लुटिया डुबो दी। अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया के बीच डील हो गई। उससे ज़्यादा दुख फ्रांस को इस बात का है कि उसे हवा तक नहीं लगी और इन दोनों देशों ने मिलकर जिस फर्श पर फ्रेंच प्रेसिडेंट खड़े थे उसे ही खींच दिया। अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया ने लाख कोशिश की, लेकिन फ्रांस कहाँ मानने वाला। पीठ पर छुरा घोपा है दोनों ने। यह जख्म इतनी जल्दी कैसे भर जाएगा भाई साहब? आलम तो यह है जनाब कि अमेरिकन प्रेसिडेंट बाइडेन साहब कोशिश कर रहे हैं कि किस तरह एक बार फ्रेंच प्रेसिडेंट उनका फोन उठा ले, बातचीत चालू हो जाए। बाइडेन कुछ नहीं कर पाए तो कम से कम फ्रेंच घाव पर मलम ही लगा देंगे। लेकिन फ्रेंच प्रेसिडेंट हैं कि उन्हें बाइडेन के बोल सुनने ही नहीं हैं, इसलिए कर रहे हैं बाइडेन बाबू अब इंतजार। यह सब छोड़िए भाई साहब, जरा कल्पना कीजिए कि यदि यही दगाबाज डील प्रेसिडेंट ट्रंप के जमाने में हुई होती तो अमेरिकन और यूरोपियन मीडिया ने अभी तक ट्रंप का तबला बजा देना था। ट्रंप दोस्ती निभाना नहीं जानता, ट्रंप को डिप्लोमेसी नहीं आती और ना जाने क्या-क्या नहीं कहा जाता। लेकिन अब चूंकि अपराध बाइडेन ने किया है, इसलिए मीडिया उल्टा इस उम्मीद में घड़ी की टिक-टिक सुन रही है कि काश वक्त इस धोखेबाजी का घाव भर दे। इस विश्वासघाती माहौल में जबकि Macron बाइडेन का फोन तक नहीं उठा रहे हैं, तब अपने आप Macron ने मोदी जी के साथ फोन पर बातचीत की और दोनों देशों ने कसम खाई है कि हिंद प्रशांत महासागर में दोनों देश मिलकर काम करेंगे ताकि इस पूरे इलाके में यातायात की स्वतंत्रता बनी रहे। और फ्रेंच प्रेसिडेंट ने मोदी साहब को भरोसा दिलाया है कि फ्रांस यह निश्चित करेगा कि भारत की स्ट्रेटेजिक ऑटोनॉमी बरकरार रहे। अंग्रेजी छोड़िए साहब, इसका मतलब यह है कि फ्रांस भारत की शक्ति बढ़ाएगा ताकि भविष्य में वह अपनी रणनीति खुद बना पाए, अपना निर्णय अपने बल पर ले पाए। पॉइंट क्लियर है, फ्रेंच प्रेसिडेंट की निगाहें कहीं पे तो निशाना कहीं और है। निगाह भारत पर है लेकिन निशाना अमेरिका पर है। फ्रांस अब यह कोशिश करेगा कि ऑस्ट्रेलिया की तरह कहीं भारत भी अमेरिका के आगे घुटने ना टेके, और हम भी यही चाहते हैं। हजारों सालों की दास्ता के बाद हमें यह मिली है आज़ादी, अपने विकल्प खुद चुनने की। इसलिए क्वाड हो या कुछ और, हम इस आज़ादी को अमेरिका में गिरवी तो किसी हाल में नहीं रख सकते हैं। जब हम पड़ोसी चीन का पिछलग्गू नहीं बने तो परदेसी अमेरिका का पल्लू हम क्यों थामेंगे। इसलिए यदि फ्रांस हमारी मदद करता है तो उसका स्वागत है। ऐसा नहीं है कि फ्रांस केवल हवाई फायर कर रहा है। Macron ने साफ-साफ कहा है कि फ्रांस इंडियन इंडस्ट्री और टेक्नोलॉजी सेक्टर में निवेश को और बढ़ाएगा। बोले तो Macron साहब ने एक ही कॉल में कई मधुर बोल बोल दिए हैं।
अब देखना होगा कि फ्रांस इन बातों पर कितना अमल करता है, लेकिन हमारा अनुभव बताता है कि फ्रांस वचन का पक्का है। वैसे भी हमारे लिए भारतीय हित सर्वोच्च हैं। जब तक फ्रांस के साथ फ्रेंडशिप भारत का भली करती रहेगी, तब तक यह दोस्ती गाढ़ी भी होती रहेगी। भविष्य में जो होगा सो देखा जाएगा। आज सुबह जब बाइडेन आंखें मीटते मीटते उठेंगे तो मोदी Macron के फोन की बात सुनकर उनके सीने पर सांप लौट जाएंगे, कम से कम यह तो पक्का है आज। और दोस्तों, कल ही हमने अपने प्रॉफिट की प्रयोगशाला वीडियो में GNFC को कवर किया था, जिसने आज मार दिया है 8% का जंप। बोले तो यह सब मुनाफे की वीडियो हम आपके लिए ही बना रहे हैं, इसलिए इन्हें देखिएगा जरूर। और हाँ, अब आप सभी ध्यान से सुन लीजिए, अभी शेयर मार्केट में मची हुई है मारकाट, आपका पोर्टफोलियो हो चुका है लहूलुहान। लेकिन भाई जी यही मौका है, आ जाओ आप सब सीख लो चार्ट पढ़ना, बोले तो टेक्निकल एनालिसिस, ताकि जैसे ही मजबूती का सिग्नल चार्ट पर दिखे आप अच्छा माल सस्ते भाव पर खरीद सकें। अच्छा माल कैसे पहचानें, डस्ट में डायमंड की परख कैसे करें, वह भी सीख लीजिए भाई जी, बोले तो फंडामेंटल एनालिसिस। कहने का मतलब यह है कि जल्दी से आत्मनिर्भर इन्वेस्टर कोर्स में हो जाएं शामिल। अब मुंह लटका के मत बैठिए, मौका है बेहद खास, बेहद सस्ते दाम में कुछ सीखने का लाभ जरूर उठाएं।
सो फ्रेंड्स, ये था हमारा आज का एनालिसिस। आई होप आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आई होगी। यदि आपको ये वीडियो पसंद है तो प्लीज़ इस वीडियो को आगे जरूर शेयर करें, साथ में हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कीजिए। Thank you for watching this video.